Hey everyone, welcome back to the new video. My name is Gaurav and you are watching Traders Hub. सबसे पहले नए होते हैं अभी सब्सक्राइब करना चैनल को ताकि हम और मोटिवेशनल कंटेंट बनाएं, एजुकेशनल भी बनाएं। टॉपिक आपने पढ़ लिया होगा कि how to become full time trader, step by step process. तो स्टेप बाय स्टेप चीज़ें बताऊंगा कैसे कैसे आप क्या करते हो, ठीक है। तो वीडियो स्किप मत करना। और जिन लोगों को ट्रेडिंग में इंटरेस्ट है कि मैं क्या अनसन ट्रेड ले रहा हूँ तो देख लो भाई, आप लोग देख लेना। सपोर्ट रेजिस्टेंस पे ट्रेड लेता हूँ, ट्रेंड लाइन पे लेता हूँ, सबको पता है, तो उस हिसाब से देख लेना मैं कहाँ पे अप डाउन जो भी ले रहा हूँ, ठीक है। बाकी मेन फोकस है हमारी ट्रेडिंग स्टोरी में कि हम ट्रेडिंग फुल टाइम कैसे स्टार्ट करें, उस पर हम बात करेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखो, बात है उस समय की जब कॉलेज में मैं पढ़ता था, उसको मिलने के मैं क्लासेस बंक मार के जाता था। आ, ये कहाँ घुस गया यार, मैं बैक स्टोरी बाद में सुनाऊंगा, मेन पॉइंट पर आते हैं, ठीक है। पॉइंट ये है कि how to become a full time trader, ठीक है। तो देखो, मैं तुम्हें दो तरीके से चीज़ बताऊंगा। पहली तरीका है जो बहुत ज़्यादा कन्वेंशनल तरीका है, जो बहुत सही तरीका है, जो आपको हर ट्रेडर बताएगा, जो ट्रेडर बन चुका है, जो अच्छा कमाता है, वो आपको यही तरीका बताएगा, ठीक है। दूसरा तरीका बाद में आता हूँ। तो पहला तरीका क्या है, ट्रेडिंग कैसे स्टार्ट करें। सबसे पहले अपनी पढ़ाई पूरी करें, ठीक है, क्योंकि ट्रेडिंग ऐसा फील्ड है जहाँ पे पैसे की रिक्वायरमेंट बहुत पड़ती है और यहाँ अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। होता क्या है, जैसे कि हम तुम्हें पढ़ा देंगे भाई टू प्लस टू क्या होता है, फोर। अब एग्जाम में आएगा टू प्लस टू क्या होता है, तुम लिखोगे फोर, वो हो जाएगा ओके जी ठीक है, आंसर ठीक है। पर चलो अब तुम मार्केट में आ गए, मैंने तुम्हें मार्केट में बता दिया कि भाई जो है तुम्हारा जो है डबल बॉटम जो है पैटर्न बनता है, उसके बाद अप डायरेक्शन की ट्रेड आती है। अब रियलिटी में अप डायरेक्शन की ट्रेड बनी नहीं। अब तुम बोलोगे भाई एग्जाम में तो ट्रेड बनी नहीं अब की, तो मैं बोलूँगा नहीं बनी तो नहीं बनी, नहीं बनी बस। तो आंसर ये होता है, ठीक है। जैसे कि मैथ्स में two plus two is equal to four ही होगा, पर यहाँ पे कंफर्म नहीं होता ट्रेडिंग में कि चीज़ें होगी या नहीं होगी। क्लैरिफिकेशन क्या होता है, बस नहीं हुई, सिंपल। क्योंकि हर बार ऐसा होगा तो हर कोई कमा लेगा। तो अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा है, तो चीज़ें क्योंकि पैटर्न फॉलो तो करते हैं पर लेकिन वो कब फॉलो करते हैं किसी को नहीं पता। तो उस हिसाब का माइंडसेट, उस हिसाब की चीज़ें बिल्ड होने में बहुत मेच्योरिटी लगती है और टाइम लगता है, ठीक है। तो इसलिए बोला जाता है बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा सक्सेस नहीं देखा जाता, बहुत ज़्यादा कंट्रोल चाहिए। तो तुम क्या करोगे, पहले पढ़ाई पूरी करोगे, जो भी तुमने इलेवन ट्वेल्थ करी, ग्रेजुएशन करी, अब तुम एक जॉब कर रहे हो, ठीक है, पार्ट टाइम जॉब कर रहे हो या फुल टाइम कर रहे हो, जो भी कर रहे हो, पैसा आ रहा है, तो उस पैसे में से तुम अपना टेन परसेंट निकाल रहे हो। मान लो कि तुम पचास हज़ार महीना कमा रहे हो, तो तुम पाँच हज़ार रुपये तक निकाल रहे हो महीने का, जो तुम ट्रेडिंग में डालोगे, क्योंकि अपनी सैलरी में से उतना ही निकालना चाहिए जो तुम ट्रेडिंग में एडजस्ट कर पाओ, जिससे तुम्हारी डेली एक्सपेंसेस में फ़र्क ना पड़े। अगर तुम्हारी मान लो एक लाख सैलरी है, उसमें हाउस लोन जाता है बीस पच्चीस हज़ार, कार लोन जाता है पंद्रह हज़ार, घर के खर्चे, बच्चों के खर्चे, वो सब मिला के तुम्हारा सत्तर हज़ार का एक्सपेंस है और तीस हज़ार बच रहे हैं, तो तुम उसमें से दस हज़ार रुपये का तुम ट्रेडिंग कर सकते हो, बीस हज़ार सेविंग कर सकते हो, ठीक है।
इस तरीके से फुल टाइम ट्रेडिंग की स्टार्ट होती है जब तुम्हारे पास एक अच्छा बैकअप है, पैसे का सोर्स है, ठीक है। इस तरीके से कर सकते हो। या तो ये सब कुछ भी नहीं है बट तुम्हारे बाप बनिया है, मारवाड़ी है, तुम पे बहुत पैसा है, ठीक है, तो तुम बिना किसी चीज़ के कर सकते हो, पैसा बहुत मिलता है तुम्हें, है ना। तो ये एक तरीका है, ये है कन्वेंशनल तरीका जो आपको लोग बताएंगे, जो कि मतलब ठीक भी है। मुझे भी कोई ये बोलता है ना, मेरे पास मुझे कितने लोग मिलते हैं यार, अब तो जैसे कि मेरे एरिया में सबको पता है कि मैं मार्केट में हूँ, मैं जिम भी जाता हूँ, वहाँ लोग मुझे मिलते हैं, मैं सब्जी खरीद रहा हूँ, मैं नारियल खरीद रहा हूँ, वहाँ बंदे मिल जाते हैं। तो मैं उनको यही बताता हूँ, पहले फोकस करो तुम जिस चीज़ के लिए पैदा हुए थे भाई। ट्रेडिंग, अब ट्रेडिंग तो तुमने बचपन से तो नहीं सोचा था ना, मैंने भी नहीं सोचा था। ऐसा तो था नहीं तुम एट्थ नाइन्थ में गए तुमने बोला ट्रेडिंग करनी है। अब जाके पिछले एक दो साल में हर्षद मेहता की सीरीज़ देख के तुम्हें पिछले किसको छः महीने में जोश चढ़ा है, किसी को पिछले एक साल में जोश चढ़ा ट्रेडिंग करनी है। उससे पहले तो गोल नहीं था ना। उससे पहले क्या गोल था जो बचपन से सोचते थे, जो करना था। किसी को डॉक्टर बनना है, किसी को फिटनेस में जाना है, किसी को नॉर्मल कुछ भी करना है, आईआईटी वगैरह में जाना है। तो पहले उसको पूरा करो ना जो बचपन से सोचा है। जो बचपन से सोचा है वो गोल अचीव करना आसान है कि जो तुम अभी छः महीने एक साल में सोच रहे हो। तो ये चीज़ें मैं बहुत ज़्यादा बंदों को बोलता हूँ कि पहले तुम वो करो जिसके लिए तुम आए हो। जब पैसा हो जाए ना, जब फालतू पैसा हो जाए तब मेरे पास आ जाना, तब बता दूंगा, ठीक है। तो ये वो तरीका है जो कन्वेंशनल तरीका है जो हर कोई आपको बताता है और सही ही बताता है, क्योंकि इस तरीके से ट्रेडिंग करोगे तो बर्बाद तो नहीं होंगे, ठीक है। ये चीज़ है, बर्बाद नहीं तो होंगे तुम। जो काफ़ी लोग बर्बाद हुए बैठे हैं ना लॉस में, लाखों करोड़ों के लॉस में, ऐसा नहीं होगा। ये था पहला तरीका। अब बढ़ते हैं दूसरे तरीके में। दूसरा तरीका है अनकन्वेंशनल तरीका, जो कि हम लोग फॉलो करते हैं। तो देखो आयरनी देखो, मतलब ना हिपोक्रेसी कितनी बड़ी चीज़ है। मैं हूँ या जो भी सक्सेसफुल ट्रेडर है, हमारे पास कोई आता है तो हम उसको क्या बोलते हैं कि भाई पहले पढ़ाई पूरी कर, पहले पैसा जमा कर, वैसे ही घर के हालत ठीक नहीं है, हार जाएगा तो क्या होगा। और हम खुद ऐसे घर के हालातों से निकले जहाँ पे भाई बहुत बुरे हालात थे। मतलब जब हमने जो चीज़ फॉलो नहीं करी, हम दूसरों को फॉलो करने के लिए कहते हैं। तो ये आयरनी हिपोक्रेसी होती है भाई सब में, ये सब बोलते हैं, हम भी ऐसे ही बोलते हैं। पहला तरीका बिल्कुल वैसा तरीका है कि उसमें आप एटलीस्ट डूबोगे नहीं। दूसरा तरीका है रिस्की तरीका, ठीक है। और सही बताऊँ, नाम बनते हैं रिस्क से। ये एट दी एंड ये वीडियो ख़त्म होगी, आपके ऊपर है कि आपको क्या चूज़ करना है, पहला तरीका दूसरा तरीका। पर लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि हर बंदा, जितने भी ट्रेडर हैं, जितने भी ट्रेडर हैं पूरे यूट्यूब में, तुमने जिससे तुम बात करते हो, देखते हो जिनकी वीडियोज़, तुम्हें पता है सबकी जर्नी वीडियो सबको सबने बता रखा है कि क्या सीन है, सबका पता है। गरीब घर से थे, पैसा हारे, कर्जे में डूब गए, फिर ट्रेडिंग आई, पैसा कमा लिया। तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि ट्रेडर बनने के लिए डूबना पड़ता है, क्या पता ये उसकी रिक्वायरमेंट ही हो, क्योंकि सारे बंदे ऐसे ही कर रहे हैं। अब पहला तरीका मैंने बताया ठीक है, पर एक्चुअली में जितने भी हम ट्रेडर हैं बने कैसे हैं, हम तब बने जब हम खुद पैसा डुबा चुके थे और हम पे बहुत गरीब घर से आते थे।
क्योंकि जो बंदा गरीब घर से होता है ना भाई, आ, उसको ये होता है कि उसके अंदर ना आग बहुत ज़्यादा रहती है, ठीक है। क्योंकि जिसके पास जो अमीर है, इसके घर से बहुत पैसा, उसका क्या सीन है, उसको पता है दो लाख रुपए गंवा दिए, चलो घर में बता दूंगा, ज़्यादा से ज़्यादा दो थप्पड़ पड़ेंगे, दो लाख रुपए कोई बात नहीं। पर जो गरीब है उसे पता है कि इस दो लाख से मेरे घर में क्या क्या हो सकता था, तो वो दो लाख रिकवरी करने के बहुत दिमाग लगाता है। तो ये दो तरीके हैं तुम्हारा ट्रेडर बनने के। पहला तरीका तो मैंने बता दिया फुल टाइम कैसे बनते हैं वो पढ़ाई पढ़ाई करके। दूसरा तरीका ये है कि तुम स्कूल में हो, कॉलेज में हो, जो भी हो, दिन का एक से दो घंटा ट्रेडिंग में निकालो और ट्रेडिंग करना स्टार्ट करो, सीखना स्टार्ट करो, यूट्यूब से, बुक्स से, इंस्टाग्राम से, भयंकर गूगल से, बिंग से, जहाँ मिले, विकीपीडिया से, जो मिले, रेडिट हो गया, भयंकर कितनी चीज़ें हैं, सीखो सीखो, डूबो बनो, सीधी सी बात है, सीखो डूबो बनो। तीसरा तरीका ये है, ठीक है। वो होता है ना, क्या बोलते हैं उसको यार, प्यार एक ऐसा दरिया है कि जहाँ डूब के जाना है, ऐसा कुछ एक डायलॉग है, प्यार के लिए कि किस चीज़ के लिए, जिसके लिए। तो ट्रेडिंग भी ऐसा दरिया है जहाँ डूब के ही जाना है, रास्ता ही डूबने का है भाई, बिना डूबे कोई जाता ही नहीं है, कोई उड़ के जा ही नहीं सकता, डूबे बिना कोई जा ही नहीं सकता, सीधी सी बात है। जो शुरू में जो पैसा कमा रहे हैं वो बिगिनर्स लक है, वो बहुत जल्दी निकल भी जाएगा। तो ये वो चीज़ें हैं जो तुम्हें ध्यान में रखनी है, ये दो तरीके हैं जिनसे आदमी आगे बढ़ता है, ठीक है। अब देखो मैं तुम्हें दो तीन चीज़ें बताता हूँ, जैसे मैं हूँ, ठीक है, मेरी जो स्टोरी है, मतलब अब आने वाली कुछ टाइम में थर्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर बोले थे मैंने, उसमें आएगी। तो मेरा क्या सीन था, मतलब मैं सीखने ना बहुत दूर जाता था, मेरे पे पैसे भी ऑलमोस्ट ख़त्म हो गए थे, तो मेरे को किसी ने सपोर्ट नहीं किया, मतलब घर से तो मिल रहा था, बाहर से किसी ने नहीं किया मेरे साथ, कोई मतलब नहीं था, मतलब ना, मतलब ताने तूने मुझे बहुत मिले जाते थे, इनडायरेक्टली लोग बहुत ताने देते थे। तो देखो अब क्या है ना, अब जैसे कि मेरी स्टोरी है, ठीक है, मैंने बहुत मेहनत करी, ये सब किया, वो सब किया। अब मुझे देख के कुछ बंदे ऐसे मोटिवेट होते हैं, वो कहते हैं भाई जितने तूने मेहनत करी है मैं उससे डबल करूंगा या तेरे जितनी मैं भी कर लूँगा। और सच्चाई ये है ना, मेरी जितनी कोई मेहनत करेगा ना वो तब भी नहीं बन पाएगा। मान लो कि मैंने जो है हंड्रेड परसेंट मेहनत करी अपनी ज़िंदगी में, ठीक है, अब कोई बंदा आया, अमीर बाप की औलाद आया, किसी पे पैसे हैं, वो आया, वो मुझे कह रहा है, वो ट्रेडर नहीं बना अभी, तो वो मुझे कह रहा है भाई तेरी जितनी ही मेहनत करूँगा मैं उतना ही खुद पे बिताऊंगा मैं शरीर को, ठीक है, तो मैं प्रॉफिटेबल बनूंगा, पर वो नहीं बनेगा। पता क्यों नहीं बनेगा? बिकॉज ऑफ द सर्कमस्टेंसेस जिसके अंदर हम जिए हैं, जिस सर्कमस्टेंसेस के अंदर हम जिए हैं ना बचपन से, वो मैटर करते हैं। ये है पॉइंट। क्योंकि मैं बचपन से स्टोरी बताऊं तो जो मैं था उस वजह से ही तो मैं यहाँ हूँ। हर चीज़ हर चीज़ जुड़ी हुई है भाई, ठीक है। इससे पहले मेरे दो तीन यूट्यूब चैनल थे, उससे पहले मैं फिटनेस में था, ये सब चीज़ों में था। तो ये चीज़ें जुड़ी हुई है, ये चीज़ें नहीं होती लाइन से तो मैं यहाँ भी नहीं होता, एक भी चीज़ हम हटा देते वो डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाती। तो हर चीज़ किसी चीज़ के लिए हुई है। तो अगर कोई मेरी जितनी मेहनत कर भी लेना तो भी गारंटी नहीं है कि वो बनेगा, क्योंकि मेरे सर्कमस्टेंसेस बचपन से अलग थे, अलग कंडीशन में मैं जिया था, और जो मेरे लिए चीज़ें बहुत बड़ी थी, बाकियों के लिए छोटी थी। तो कोई तुम मेरे बराबर आएगा बोलेगा मैं तुम्हारी जितनी मेहनत करूँगा, नहीं भाई नहीं होगा, क्योंकि मेरी स्टोरी ही अलग है। तुम्हें क्या पता मैं कौन हूँ, मैं क्या करता था, मेरी अलग चीज़ है। तुम बस ये मत देखो ट्रेडिंग ट्रेडिंग बहुत चीज़ें होती है, बहुत बड़ा बैकग्राउंड होता है हर किसी का, ठीक है। तो ऐसा होता है, तो इस तरीके से चीज़ें होती है। लोग मतलब ये तरीका यही है, ठीक है। देखो जब भी मेरे पास कोई आता है, मैं कहीं जाता हूँ, मैं छत्तीस लोग मिलते हैं, भाई देखो ट्रेडिंग कैसे करें, मतलब आ, कैसे बने। मैं कहता हूँ भाई क्या कर रहे हो, कोई कहता है B C M C B tech कर रहा हूँ, तो मैं कहता हूँ वो करना, अगर तू बी टेक बी टेक कर रहा है या B C M C कर रहा है एनीथिंग, तो तेरे सोच का ही कर रहा है तू, तो क्यों तुम्हें एंड मोमेंट पे तुम्हें करियर शिफ्ट करना है, वो भी ऐसे करियर पे जो अनसर्टेन है बहुत ज़्यादा, जहाँ पे पैसा है तो फिर संभालने की जगह नहीं है, और नहीं है तो फिर आदमी डूब जाता है, ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है। तो सब ऐसा क्यों ना किया जाए कि पहले अपनी ज़िंदगी के मेन गोल पूरे कर लिए जाएँ। अच्छी जॉब कर लो, ठीक, अच्छी जॉब कर लो, घर वालों को एक अच्छा घर बना के दे दो, भले लोन पे बने कोई बात नहीं, अच्छी जॉब करो, घर वालों को एक घर दे दो। अगर तुम बहुत अमीर घर से हो तो कहानी अलग है, कोई बात नहीं, गरीब घर से तो तुम्हारा क्या है, गरीब घर की पहली क्या होती है वो इच्छा क्या होती है कि घर, हमें अपना घर चाहिए, घर बना के दो, कमाओ, घर बना के दो, खुश रहो। उसके बाद जब सब कुछ हो गया, चीज़ें हो गई, अब ये कि अब कुछ कहीं नहीं जाने वाला, अब आओ ट्रेडिंग में, ये है तरीका। पर क्या है कि कुछ लोग होते हैं पागल, फिर वो कहते हैं भाई डूबूं चाहे कुछ हूँ, क्योंकि होता क्या है ना, जो जैसे कि तुम किसी अगर गरीब घर से हो तो हमारी ज़िंदगी में सिचुएशन आ जाती करो या मरो वाली, सीधे करो या मरो वाली सिचुएशन आ जाती, क्योंकि हम पैसा होता नहीं है, बीस हज़ार भी डूब गए तो ऐसा लगता है कि भाई मैंने क्या कर, रोने का मन करता है। तो करो या मरो वाली सिचुएशन, किसी के लिए बीस हज़ार कुछ भी नहीं है, ठीक है। आज मान लो आज मैं एक दिन में दस लाख रुपए हार जाता हूँ तो मैं सोचूंगा, फिर मैं सो जाऊँगा, सुबह उठ के कवर कर लूँगा, ठीक है। पर उस टाइम जब मेरे पास कुछ भी नहीं था, मैं दस लाख रुपए हारता, या मेरी बात छोड़ो, काफ़ी बंदे ऐसे होंगे जिनके लिए दस लाख रुपए इतने ज़्यादा हैं कि वो ज़िंदगी भर भी ना पे कर पाए, जिनके घर वाले मजदूरी करते हैं या वो खुद मजदूरी करते हैं, तो ऐसे बंदों को तो सुसाइडल थॉट आ जाते हैं। दस लाख, जबकि ज़िंदगी की वैल्यू बहुत ज़्यादा है, दस लाख रुपए से तो ज़्यादा ही है ज़िंदगी की वैल्यू, पर वो क्या करते हैं दस लाख रुपए की वजह से या पंद्रह बीस लाख रुपए की वजह से सुसाइडल थॉट आ जाता है, कुछ लोग स्टेप भी उठा लेते हैं। तो भाई ज़िंदगी की वैल्यू ज़्यादा है, तुम्हें ये देखना है। तीन लाख के पीछे रियलिटी की बात यह कि भाई आज पाँच दस लाख रुपए कुछ लगते भी नहीं है, और उस समय की बात होती तो वही सुसाइडल थॉट वाली बात है। चीज़ें धीरे धीरे बनती हैं, नाम बनते हैं, रिस्क से रिस्क लो, आगे बढ़ो, पर कैलकुलेटिव रिस्क लो, ठीक है। अब तुम्हारी सैलरी है पचास हज़ार, तुम्हें जो है तुम पाँच लाख रुपए का लोन तुम झेल सकते हो, ठीक है, कि पाँच लाख तक मैं झेल सकता हूँ, अगर मैं डूब गया मैं निपटा दूंगा मेरी ज़िंदगी में, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मेरे पापा मम्मी की दवाइयाँ आ जाएगी, मेरा घर चल जाएगा, ठीक है, ठीक है, तो ठीक है तुम ट्रेडिंग कर लो। अब भयंकर सैलरी है तुम्हारी पचास हज़ार रुपये, लोन है तुम पे पंद्रह लाख का, पैंतालीस चाहे जितना कमा रहे हो चालीस पैंतालीस हज़ार तुम्हारी किस्तों में जा रहा है, क्या फ़ायदा। तो ट्रेडर बनने से पहले थोड़ा सा लॉजिक लगाना है, थोड़ा सा इंसान बनना है, पहले सोचना है कि मैं क्या कर रहा हूँ अभी, इसका आउटकम क्या हो सकता है। और अपने लिए एक लिमिट लेके चलो कि भाई अगर इतने पैसों में बन गया तो ठीक है, वरना मैं बाद में ही आऊँगा। क्योंकि मेरी ज़िंदगी में भी ऐसा पॉइंट आ गया था कि मेरे पास एक लिमिटेड पैसा था और वही पैसा था, उतने में ये था कि मैंने सोचा था कि भाई बनूंगा तो इसी में, अगर ये पैसा ख़त्म हो गया, क्योंकि पैसा बहुत जल्दी ख़त्म होता था यहाँ, तो जो है मैं नए तरीके से वापस आऊँगा। पहले मैं जॉब करूँगा, पैसे जमा करूँगा और जॉब में भी फाड़ूंगा। ऐसे नहीं कि जॉब कर रहा हूँ मन मार के बीच ना, जॉब भी छोटी मोटी नहीं। मैं अभी बता रहा हूँ, मैं ट्रेडर ना होता ना, मैं किसी कंपनी में भी जॉब कर रहा होता एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर, तो भी सबकी फाड़ रहा होता, क्योंकि मुझे पता है कि मैं क्या कर सकता हूँ। मुझे हर चीज़ में कॉन्फिडेंस है। मैं वहाँ जाता तो मैं बहुत जल्दी जो है अच्छी पोजीशन पे जाता अपने नॉलेज के बेस पे, या अपना ही कुछ ऐप निकाल लेता, सॉफ्टवेयर बनाता, पर करता मैं, क्योंकि मैं दब के नहीं रह सकता। तो वही चीज़ है, वो जोश लाओ कि भाई मैं करूँगा, ठीक है, मैं करूँगा, सीधी सी बात है। मैं मैं हूँ, मैं सबसे अलग हूँ, अपने अंदर ये बात लेके आओ ना, मैं कर लूँगा, कैसे नहीं करूँगा, ठीक है। ये कौन है, ये कैसे बन गया, अगर तू कर सकता तो मैं भी कर सकता हूँ, भले दो चार महीने एक्स्ट्रा लग जाए, कोई बात नहीं, वो चीज़ है तुम्हारी, ठीक है। तो that's it, I hope you like the video. नए हो तो सब्सक्राइब करना चैनल को, ठीक है। और नए हो तो जो है फ्री ग्रुप में आना है, मेरे फ्री सिग्नल चाहिए प्रॉफिटेबल, जस्ट अभी कैपिटल डबल करवा के आया हूँ ग्रुप में, तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में। फ्री ग्रुप में आना तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, लिंक से अकाउंट बना के डिपॉजिट करके मैसेज करना। पेड ग्रुप में आना तो मुझे पर्सनली मैसेज करना, वहाँ तुम्हें सिखा देंगे लाइव मार्केट में लेवल बना के, लाइव क्लासेस है, रिकॉर्डेड नहीं है, लाइव है, ठीक है। तो यही सब बातें थी आपको बतानी थी। I hope you like the video, like share and subscribe. तीस हज़ार करवा दो, ट्रेडिंग जर्नी ले आएंगे, ठीक है। Thank you for watching guys, thank you so much.